जो दो तीन एहम बाते इस बार के बजट में वो ये है कि दो हेक्टेर तक जमीन वाले किसानों को 6000 रुपए सालाना इंकम सपोर्ट दिया जाएगा और ये अभी से ही लागू, 2008 से ही इसको लागू कर दिया जाएगा, इससे खुश हैं आप लोग? पहली बात तो ये 6000 रुपए मात्र होता कितना है समेहगाई के दोर में, वो भी तीन किस्तों में, यानि 2000 रुपए, 2000 रुपए, 2000 रुपए, 2000 रुपए, वो होता कितना है, लहाज हम इससे असंतुष्ट है, ये कोई राहत नहीं हैं, ये तो वूट के मुन में जीर हैं। कहीं भी किसी तरीके से हमारी फसलों का जो खरीद का ढाचा है वो नहीं है सबसेरकार ने कहा कि पहली बार ऐसा हुआ कि 22 फसलों का जो MSP है वो तैय लागत से 50 फीस दी किया गया है इससे आप लोगों को कहीं न कहीं बहुत बड़ी राहत है रही बात इसकी 50 फीस दी जो बलहुतरी की बात है केवल दो जीनसों को ही गवर्मेंट खरीदती है गैहूं और गन्ना और इसके अलावा बीस जीनसों को तो हम 100% प्राइवेट मंडियों को बेचने के लिए मजबूर है और प्राइवेट मंडियां पहले जैसे ही धाचे पर खरीद करती है वही लूट वही लूट यानि सरकार ने जो कहा था कि बीस से विचौलिया हट जाएगा और समर्थन मूल इस सरकार जो तैय कर देगी उसके बाद किसानों का फायदा होगा कुछ हुआ यह कहिए कि बीस का विचौलिया और जादा मजबूत हुआ है और टोटल का टोटल हम प्राइवेट मंडियों को बेचने के लिए मजबूर है लहाजा जब खरीद का धाचा सरकारी सेक्टर का नहीं है तो समर्थन मूल प्राइवेट मंडियां कभी नहीं दे पाती और नही कभी दे पाएंगी सरकार का उनकुस नहीं है किसान क्रेडिट कार्ड पर भी जो सरकार ने इस बर कहा कि दो प्रतिसट आप लोगों को और यह मिलेगा तो कहीं नहीं को रहताट मिली थी इन फाक्ट आप लोगों को सहूलियत हुई थी खरीद बिकरी में देखिए इस किसान क्रेड़ित काड पर दो परसंट जो भ्याज की जो छूट बताई है इससे किसान को कुई लब नहीं है पहले तो किसान का लोनी नहीं हो रहा है दूसरी बात अब किसानों में जाओगे तो इतनी दांदलिबा जी है यह किसानों को बेंकों में किसानों के बीच में बिचुलिये बैठे हैं जो लोन होता है उनको हटाएं और जब वो लोन सही से उनको मिल जाएगा उसमें कोई कमिशन खोरी नहीं होगी तो उस पर द्याज पेछूड देने की भी कोई आप सकता नहीं है जबकि वो एक लगका लोन करा रहा है उसको मिल रहे है 80,000 रुपे, 85,000 रुपे किसान को तो 15,000 रुपे वो भी इससे होगे तो ये 2000 रुपे से किसान का पेट नहीं भरेगा और ये किसान के लिए नाकाफी है और ये इससे किसान संतुर्त है बिजली पानी की समस्या बहुत बड़ी रही है, लेकिन सरकार इसे हमेशा दूर करने की कोशिश करती रही है, इस बार भी इस बजट में भी इस बात का दिक्री किया गया है। देखें विजली की बात आई आज जो बिजली दी जा रही है इतनी महंगा लॉप्धे ना टीच वार 590 वश्वला योजना से फादा हुं ऑजवल्यॅज नहीं होआ कि वली लॉलीपोब है जो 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 क्यों आप यह नहीं मानेंगे कि गैस सिलेंडर मिले मुफ्त में गैस सिलेंडर मिले इस बात का स्वागत परंतु गैस सिलेंडर के लिए जो पैसा जो बढ़ोत्री हुई है गैस की जो रेटों में जो इजाफा हुआ है दूने से भी फालतू वो कहां से आएगा गरीब के पा भारत योजना खास करके जो गरीब वर के लोग हैं उनके लिए खास करके इंडिड्यूस किया गया था उससे फायदा कितना किसानों को गरीब परिवारों को हुआ है देखे मेडम यह एक जुमला था आज की डेट में अगर कोई गरीब का बच्चा होस्पीटल यह कहीं जा अनता उसे गेट पर बैटा देते कि जाईए अब कुछ नहीं सरकारी ऑस्पीटल की बात आती है सरकारी ऑस्पीटलों में आज डेट में अगर कोई बच्चा बीमार हो जाए तो इंजेक्शन भी नहीं है इंजेक्शन भी बाहर से मंगवाते हैं वो लोग और नेडल भी ब पहली बात तो मेंडिकल सप्लाई जैसे कुत्ता काट लेता है देहात में कुत्ते बहुत हैं कुत्ता काटता है तो रेवीज के इंजेक्शन नहीं है इंजेक्शन क्या निडल भी नहीं बाहर से खरीद के लाना होता है तो जब यह सारा सब कुछ प्राइविट सेक्टर में हो रहा है तो इस आयसमान भारत का क्या होगा यानि कुल मिला के चाचा आप ये बताइए आप तो इतने समय से देख रहे हैं खेती कर भी रहे हैं पूरी जिंदगी आपने इसमें लगाई इस बार के बजट से कितनी उम्मीद थी और कैसा लगा बजट देखो जी बजट के प कर्ज माफी तो चाचा जब उत्तर प्रदेश की सरकार आई थी तभी योगी सरकार ने आते ही कर्ज माफी कर दिए ऐसा कुछ नहीं हुआ एक एक लाक रुके की राहत दी है यह बताई कि बजट पेश हो चुका है कैसा लगा बजट देखिए बजट में कुछ खास नहीं है जैसा कि मानिवित मंतरी जी ने बेजट पेश किया है जो और सालों से बजट सरकार का पेश होता रहा था उसी परकार से बजट है इसमें किसानों के लिए कोई नया कोई लाब कोई मुनाफ़ा वाली बात नहीं है और ये केवल एक लॉली पॉप है जैसा कि पीछे से चला रहा है किसानों के लिए कोई करज माफ ही हो थी किसानों सब लोग सोच करके बैठे थी कि हमारी एक तरफ से एक मुझ्ध धनराची जो बैंकों से हमने के सी और अन्य चीजों पर यू लोन रेल रखाए वो माफ होगी और सरकार हमें बड़ी रहत देगी यह बजट केबल आम बजट है और इसमें कुछ खास नहीं है इस बार लेकिन बजट में यह कहा गया कि बिजली और पानी पर विशेश तोर पर ध्यान दिया जाएगा गाउं में पिछली बार भी इस बात का जिक्रत था इस बार भी है आप कुछ कहना चाहिए जिसमें पहले ग्यार महिना तक में काफी हमें पैसे भर भी दिये 9,664 रुपया बकाया रह गी उसके बाद में तीन महिना को बिल बढ़ा के 97,000 रुपया कर दियो गयो उसके बाद दूसरों सब्सक्राइब कर दियो गयो तीसरे बिल पर एक लाग क्या आपने समय पर पैसा नहीं दिया था समय पहले यह नहीं नहीं बढ़ा दियों इसलिए अब मैं कहां से लाओं आप बताव मेरे घर को फैक्टरी नहीं कोई कैसर कारिये नहीं है खाली एक लाट के सिवा अब तो अगर सब्सक्राइब कोई बीजिए और एक लाट को से च्टम है और इत्रेट नोबेल ठोक रहे अठार हडार बीस पीस हजार प्या एक एक महिना में बेल ठोक रहे मता कहां से किसान आद्वी देव यह आप क्या कहें पारे मेरे प्यारे मोधी जो हमें उमीदी ना आप से एक बिजली जो मेहकम होना आप मतलब लेके डूबने बालो है रहो है एक एक किसान पर मतलब जो घरेलू बिजली के बिले न वह डेट लाख रपा साल के बिल पताओ कहां ते मतलब किसान बढ़े गोई ने और या बिजली विवाग अगर तुम टायट ना करोगे ना तो हम तुम्हें गारणडी ते कहना है कि बिजली विवाग तो में लेके डूबने बारो है रहो है हमारी और या विजली विवाग अटाट करोगे तो हम तुम्हारे साज साथ साहयोग देंगे और पूरी उम्मीर हमें के मतलब दुबारा भी तुम ही आओगे पर लेकिन या पूरी नहीं हुई उस उमीद पर ये सरकार खरी नहीं उत्री